Hello friends, welcome to learninginside. So आज हम डिस्कस करेंगे वैकेंसी के बारे में जो EPFO organisation के द्वारा रिलीज़ किया गया है। EPFO means employee provident fund organisation, जो provident fund central government employee को दिया जाता है उसी रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन है। सो, जो वैकेंसी निकला है वो सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब का वैकेंसी है। सभी पोस्ट जो है परमानेंट पोस्ट है। पोस्ट जो है वो है सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट का post and total number of post है सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट का 2674। सैलरी जो आपका बनेगा वो ऑलमोस्ट 50,000 आपका सैलरी बन जाएगा। जो क्वालिफिकेशन चाहिए इस एप्लीकेशन के लिए वो है मिनिमम आपका graduate, any graduate can apply. साथ में BSW और बैचलर ऑफ socialwork और bachelor of arts in social work honours जो लेते हैं वो लोग भी इस एडवर्टाइजमेंट को, वैकेंसी को फिलअप कर सकते हैं। Now no application fees for women, S C, S T, P W D and ex serviceman के लिए कोई एप्लीकेशन फीस नहीं है। बाकी की डिटेल्स आगे के वीडियो में देखते हैं। Okay, so EPFO head office से ये एप्लीकेशन रिलीज़ किया गया। ये आता है आपका ministry of labour and empowerment, okay, ministry of labour and employment and government of India के अंडर में आता है ये ऑर्गेनाइजेशन एंड न्यू दिल्ली से ये पोस्ट वैकेंसी रिलीज़ किया गया। सो बेसिकली आपका online application are invited for filling up the post of social security assistant and stenographer. ये दोनों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मांगा गया है। सो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि वैकेंसी अभी न्यूज़पेपर में रिलीज़ हुआ है, अभी तक ऑनलाइन में आपका ये वैकेंसी नहीं आया। जब आ जाएगा तो मैं डिटेल्स एडवर्टाइजमेंट में वीडियो बना दूंगा। नाउ थोड़ा बहुत डिटेल्स, काफ़ी डिटेल्स दिया गया है इसमें पेपर, न्यूज़पेपर में, सो हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। सोशल सिक्योरिटी जो पोस्ट है उसके लिए आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है बैचलर डिग्री होना है फ्रॉम एनी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी। साथ में आपका चाहिए typing speed 35 words per minute in English और 30 words per minute in Hindi on computer. Total जो वैकेंसी है वह 2674 वैकेंसी है। जो फिलअप होगा merit list wise and regional basis में, रीजन रीजन वाइज रीजनल वाइज आपका रीजन वाइज आपका एग्जाम भी कंडक्ट किया जाएगा। सो एग्ज़ाम के डिटेल्स में भी एडवर्टाइजमेंट के एडवर्टाइजमेंट में आपका डिटेल्स मिल जाएगा जब रिलीज़ होगा। एंड एज लिमिट जो है वो है 18 टू 27, तो मिनिमम 18 होना है, मैक्सिमम आपका 27 हो, होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होगा। तो बाद बेसिकली वहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। एस सी एस टी के लिए normally 5 year as per government rule and OBC के लिए 3 ईयर्स। साथ में जो आपका स्केल बन रहा है, स्केल फॉर स्केल ऑफ पे, वो है लेवल 5 का दे रहा है। सो पे मैट्रिक्स जो है वो 29,200 टू 92,300। सो आपका बेसिकली वहाँ पे house rent allowance, transportation allowance, सभी अलाउंस मिलके आपका ऑलमोस्ट 50,000 सैलरी बन जाएगा यहाँ पे।
ना दूसरा पोस्ट के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं, वो है स्टेनोग्राफर के लिए। तो स्टेनोग्राफर के लिए बेसिकली ट्वेल्व पास चाहिए एंड साथ में कंप्यूटर स्किल चाहिए। टोटल वैकेंसी है स्टेनोग्राफर के लिए 185 and age limit same 18 to 27। यहाँ पे भी एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा एज पर गवर्नमेंट नॉर्म्स। यहाँ पे लेवल फोर का सैलरी दिया जा रहा है। सो इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं बी एस डब्ल्यू वाले, ऐसा कंपल ऐसा नहीं है कि बैचलर डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री नहीं कर सकते, ओनली मिनिमम ट्वेल्व पास है, बाकी मैक्सिमम आपका जितना भी होगा चलेगा, no problem. Now the payment fees के बारे में मैंने ऑलरेडी बोल दिया कि S C, S T, P W D, female candidate and ex serviceman के लिए एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है यहाँ पे। एंड जो आपका अदर्स कैटेगरीज के लिए आपका सेवन हंड्रेड एप्लीकेशन फ़ीस है यहाँ पे। बाकी जो एडवर्टाइजमेंट की जो डिटेल्स ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो will be remain active from twenty seven March, twenty seven March twenty twenty three में ये ऑनलाइन में आपको वेबसाइट में मिल जाएगा। और लास्ट डेट जो एप्लीकेशन है वो है आपका twenty six April twenty twenty three. So काफ़ी टाइम है आपको अप्लाई करने के लिए। And online application and vacancy regarding details जो है, सिलेक्शन प्रोसीजर्स एवरीथिंग आपको वेबसाइट में मिल जाएगा, वो है W W dot E P F India dot gov dot in. So details advertisement आपको और वेबसाइट में मिल जाएगा। साथ साथ ही साथ ये एग्ज़ाम जो कंडक्ट करेगा वो रिक्रूटमेंट एन टी के द्वारा होगा, तो एन टी ए वेबसाइट में भी आपको डिटेल्स मिल जाएगा। बट ये डिटेल्स जो अभी तक ऑनलाइन वेबसाइट में एक्टिव नहीं हुआ वो twenty seven March, twenty seven March के पहले एक्टिव हो जाना चाहिए। जब एडवर्टाइजमेंट डिटेल्स एडवर्टाइजमेंट रिलीज़ हो जाएगा मैं एक, एक, एक वीडियो शॉर्ट वीडियो बना दूंगा आपके रिमाइंडर्स के लिए। सो।